ज्ञान कोई आए हैं। हाँ जी ज्ञान, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
हेलो हेलो, नमस्ते सर।
हाँ जी नमस्ते। जी बताइए।
जी सर, हमें आपसे पूछना है कि आप वर्ण व्यवस्था का कहीं मज़ाक तो नहीं बना रहे हैं?
आपको क्या लगता है वर्ण व्यवस्था मजाक का पात्र नहीं होना चाहिए?
देखिए, आप पूर्णतः मज़ाक बना रहे हैं।
हम्म। क्या होता है वैसे वर्ण व्यवस्था?
सबको अपना-अपना काम दिया गया है, उस काम के आधार पे उनका नाम है। ये चीज़ इंग्लिश में भी है, हिंदी गीता में लिखा है, चातुर्वर्णम मया सृष्टम गुण कर्म विभागशः।
किसने दिया है? हम्म।
हाँ, तो आप
उसका क्या मतलब हुआ? उसका मतलब क्या हुआ उसका?
गुण के आधार पे व्यक्ति का विभाजन हुआ है कर्मों के आधार पे। जैसे जो
अच्छा ये ठीक है, लिखा किसने है?
लिखा किसने क्या? गीता भगवान कृष्ण भगवान बोली है तो वेद व्यास लिखे हैं गीता, महाभारत से आया है।
हम्म। अच्छा, कोई अच्छा, कैसे पता चला कि कृष्ण भगवान बोले हैं?
हुँ। हमारे ऋषि मुनि लोग लिखे हैं, जैसे आपके बुद्ध धर्म में बुद्ध की व्याख्या लिखी गई है बौद्ध से, वैसे महाभारत।
एक मिनट, एक मिनट, हमको कहानी मत सुनाइए आपकी आपके बुद्ध धर्म में, समझ रहे हैं ना? यहाँ पे आप जो बात कर रहे हैं, हाँ, तो दूसरी कहानी मत सुनाइए कि यहाँ पे बुद्ध धर्म ने लिखा है।
समझ रहे हैं, समझ रहे हैं।
हमने कभी कहा आपसे?
अच्छा, अच्छा, ठीक है।
आप बात कर रहे हैं, गीता की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि गीता में लिख दिया है।
हुँ।
गीता में आपके ऋषि मुनि ने लिख दिया है, ठीक है भाई। तो मैं तो कहता हूँ किसी
वेद व्यास, हाँ, ठीक। कि गीता में लिखा है चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभागशः। जो वेद पढ़ेगा, वेद पढ़ाएगा वो ब्राह्मण, यज्ञ करेगा, यज्ञ कराएगा, दान लेगा, दान
हम्म। हम्म। मतलब ये वर्ण में कितने लोग होते हैं? वर्ण में कितने लोग होते हैं?
4 लोग होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र।
वर्ण में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र होते हैं। तो उसमें से ये गीता किसने लिखा है इन चारों वर्ण में से?
हुँ। गीता वेद व्यास लिखे हैं।
गीता वेद वो कौन से वर्ण में आते थे?
ऐसे तो भगवान थे लेकिन ब्राह्मण थे, ब्राह्मण वर्ण में थे।
अच्छा, वो ब्राह्मण वर्ण में थे। अच्छा जी, मतलब एक ब्राह्मण जो है वो खुद लिख के बता रहा है कि हमारा वर्ण जो है सबसे टॉप पे है और हमको जो अपना जो निर्धारित किया है वो सबसे आसान वाला काम खुद ले लिया है। आप यही कहना चाह रहे हैं ना? एक ब्राह्मण जो है वो किताब लिखता है और अपने लिए, मतलब आपको सुन लीजिए, आपके चार दोस्त हैं।
हम ये नहीं हम ये सुनिए, हमको बोलने देंगे? हम बोलूँ?
हाँ बिल्कुल बोलिएगा, आपके चार दोस्त हैं।
हम बोलूँ पहले?
अरे सुनने में आपको क्या दिक्कत आती है? आपके चार दोस्त हैं, चारों दोस्तों को कहा गया कि आपके पास 10 लड्डू है और इन दसों लड्डू को आपको बांटना है अपने चारों दोस्तों में।
अच्छा बोलिए।
तो एक दोस्त क्या कहता है कि खुद से किताब लिखता है, लिख के कहता है कि जो 10 लड्डू है वो बाकी के आप जो तीन लोग हैं, आप लोग क्या करोगे, लड्डू बनाओगे और लड्डू बना के आप लोगों का काम क्या है, लड्डू बनाओ और लड्डू बना के आप हमको दान दोगे उस लड्डू का। और अपने लिए क्या कहता है, मैं आपको बताऊंगा कि आपको करना क्या है।
अच्छा।
सुन सुन लीजिए ना, पूरी बात सुनिए ना पहले। फिर क्या कहता है, जो चौथा आपका दोस्त है उससे कहता है कि तुम्हारा काम क्या है कि हम तीन दोस्तों की ना सेवा करते रहना तुम। तो ये बता कौन रहा है? ये वही बता रहा है जो नियम कानून लिख रहा है। तो हम कह रहे हैं कि ये काम आप चौथे को दे दो ना, शूद्र को दे दो। शूद्र क्या करेगा, वो लिखेगा ना, जब वो लिखेगा तब बोलेगा कि ऐसा है, तुम तीनों काम करो, बनाओ और बना के हमको दो। ये भी तो हो सकता है ना।
हम कुछ बोलूँ अब? अब हम बोलूँ, हम सुना, हम बोलूँ?
बिल्कुल बोलिए ना, बिल्कुल बोलिए। हाँ बोलिए, बिल्कुल बोलिए।
बोल चातुर जो इस श्लोक का अर्थ ये कि कर्म के आधार पे अगर कोई शूद्र,
हाँ, बिल्कुल बोलिए। अरे भाई, अर्थ तो बहुत बाद की बात है। ये तो आप वो बोल रहे हैं ना कि एक चोर जो है सुनिए, सुनिए, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं ना आप।
हमको बोलने तो देंगे भाई।
मैंने जो सवाल किया है उसी का आप जवाब नहीं, आपको बोलने तब दिया जाएगा ना जब आप उस सवाल का सुनेंगे, उसका जवाब देंगे। मेरा सवाल क्या था कि एक चोर जो है वो क्या करे कि अपनी किताब लिखे और उसमें अपने लिए लिख दे कि बाकी सब लोग दुनिया जो है खाना बनाएगी, सब चीज़ बनाएगी, हम चोरी करेंगे और वो चोरी जो है लीगल है। और हम ही कह रहे हैं इसीलिए लीगल है, ईश्वर ने हमको भेजा है कि किताब लिखो, ऐसा-ऐसा लिखो। और बाकी के तुम लोगों का काम है कि हम कुछ भी कर लें, हमको कोई दंड भी नहीं हो सकता। तो उसको बाकी दुनिया क्यों मानेगी भाई?
अब हम कुछ बोले?
हाँ, बिल्कुल बोलिए ना।
अब हम कुछ बोले?
आप इसका जवाब दीजिए कि वो किताब जब आपके ब्राह्मण ने लिखा है, तो बाकी के 3 वर्ण जो है उस किताब को क्यों माने? इसका जवाब दीजिए पहले। हुँ।
अब बोले?
आप बिल्कुल बोलिए ना, जवाब दीजिए।
हम जवाब ही दें?
हुँ। हाँ, जवाब दीजिए, बिल्कुल दीजिए कि बाकी के 3 वर्ण क्यों माने?
चलिए बोलते नहीं है, हम अब जवाब देंगे। अब सुनिए, जवाब दे रहे हैं तो अब सुनिए, हम अब जवाब दे रहे हैं आपको।
हाँ, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए। हाँ, सुन रहे हैं, बोलिए।
हम क्या बोले, हम आपको बोल रहे हैं कि आप लोग यही तो, आप ही तो जातिवाद के मेन जड़ हैं, आप ही तो शूद्र शूद्र करके सबको अलग कर रहे हैं, आप ही जैसे लोग ना कर रहे हैं।
अरे भाई दीजिए ना।
हम लोग में क्या बोला क्या है, जो जो काम करेगा वो रहेगा। जैसे कि अगर कोई वर्मा भी है, अगर वो भी वेद पढ़ेगा तो वो ब्राह्मण ही कहलाएगा, वर्ण उसका ब्राह्मण ही है।
अभी आप अभी तो आप कह रहे थे कि गीता की बात कर रहे थे, अब वेद पे पहुँच गए। पहले अपना तो धर्म ग्रंथ बता दीजिए, आपका धर्म ग्रंथ कौन-कौन सा है?
अरे हम आपको ब्राह्मण का बात बता रहा हूँ, ब्राह्मण का बात कर रहा हूँ।
अरे तो ब्राह्मण का बात बता रहे हैं, पहले तो आप एक काम कीजिए, आप यहाँ आए हैं तो bhagavadgita की बात की है, मैंने bhagavadgita खोला, आप वेद पे भाग रहे हैं।
हम आप पहले
भाई एक पहले अपना किताब चूज़ कर लीजिए जिस पर अच्छे से डिस्कशन हो सके ना, ऐसा थोड़े होता है कि एक किताब खुला तले उसको छोड़ के आप उधर भाग गए, फिर उसको छोड़ के उधर भागेंगे।
चलो अच्छे से डिस्कशन होगा भगवत गीता।
पहले एक डिस्कशन कर लेते हैं, फिर दूसरी किताब पर जाएँगे ना।
अरे डिस्कशन तो होइबे कर, होएगा ही होएगा।
हाँ, देखिए, देखिए, लीजिए। हुँ, चलिए बताइए।
डिस्कशन तो करने के लिए ही ना आए हैं।
हाँ, तो एक किताब पर अच्छे से डिस्कशन कर लीजिए, फिर अगला पर आएँगे ना हम। चलिए अब बताइए आप हमें।
bhagavadgita, हम bhagavadgita को लेके बोल रहे हैं कि जैसे आप ही लोग, जैसे आजकल चल गया है यादव, तिवारी, सिंह,
हुँ, हुँ। आपने फिर सुनिए, अभी मैंने जो क्वेश्चन किया उसका आपने जवाब नहीं दिया, फिर आप मुद्दा छोड़ के भाग गए।
तो
मैंने अभी मेरा जो क्वेश्चन था, मेरा क्वेश्चन यही था कि अगर कोई चोर जो है खुद अपना किताब लिखे या लिखे कि मैं निर्दोष हूँ और बाकी सबको मानना पड़ेगा, तो बाकी के लोग जो हैं उस चोर की किताब को मानेंगे क्यों? इसी तरह से अगर ब्राह्मण कोई अपनी किताब लिख दिया, चाहे उसके कोई पुरखा जो है कह रहा है कि हमारा पुरखा कोई किताब लिखे हैं और इसको बाकी सब लोग मान लो, तो बाकी के तीनों वर्ण मानेंगे क्यों? मेरा ये सवाल है, ये जवाब दीजिए पहले।
सुनिए, जवाब देंगे। अब सुनिए और जवाब देंगे। वर्ण के आधार पे आप ये वाला जो बोले उसका ही उत्तर दे रहे हैं, तो आप बोलने मत लगिए कि आप कहाँ पहुंच गए, कहाँ पहुंच गए। अब सुनिए, वर्ण के आधार ही पे उन लोग को चार वर्ण में बोला गया है। जैसे अगर आपका अगर टाइटल सिंह भी है और अगर आप व्यापारी कर रहे हैं तो आपको वैश्य कहा जाएगा कर्म के आधार पे, ना कि जात के आधार पे, यानी कि ना कि टाइटल के आधार पे, सरनेम के आधार पे। यही है कि आप वर्ण का व्यवस्था पूर्णतः बिगाड़ रहे हैं खाली टाइटल को लेके, आप उसके कर्म के आधार।
देखें 1 मिनट मिस्टर ज्ञान, फिर से आप वही हँसुए की शादी में खुरपे का विवाह का काम किए हैं। मेरा सवाल था कि ब्राह्मण ने अपनी किताब लिखी, वो होता कौन है? भाई लोग पब्लिक जाती है, यूनिवर्सिटी जाती है, कॉलेज जाती है, पढ़ती लिखती है।
सुनिए, शूद्र भी अपनी कॉपी लिखे।
नहीं, 1 मिनट, लोग जाते हैं वहाँ पे पढ़ते हैं तो उनको डिग्री मिलती है। तो उनको वो यूनिवर्सिटी, वो कॉलेज जो है उनको डिग्री देती है। ये ब्राह्मण होता कौन है जो बताएगा पूरी दुनिया को कि तुमको ये वर्ण है, भगवान ने ये कहा है, तुमको ये काम हम दे रहे हैं, तुमको ये करना पड़ेगा। हमारा काम भी हम ही डिसाइड कर रहे हैं कि हमको क्या करना पड़ेगा, वो होता कौन है? अरे एक घर है, उसमें का घर में बाप जो होता है, वो खर्चा पानी चलाता है बाल बच्चों का, घर के परिवार का, तो वो अपने बच्चों को कहता है बेटा तू ये काम कर ले, बेटी तू ये काम कर ले, पत्नी ये काम कर ले, माताजी पिताजी आप ये काम कर ले, जो खर्चा चलाता है। ये ब्राह्मण होता कौन है जो पूरे समाज को, भारतीयों को बताएगा कि तुम्हारा ये कर्म है, तुम्हारा ये कर्म है, हमारा ये कर्म है, वो होता कौन है पहले? ये तो हमें बता दीजिए। अब फिर ईश्वर कौन है?
वह
अगर ब्राह्मण ये डिसाइड करके बता रहा है, वो लिख के बता रहा है, तो फिर ये ईश्वर कौन है? ये पहले क्लियर कीजिए ना। हाँ, बोलिए।
हम आपको बोल रहे हैं कि वह कर्म का बात कर रहे हैं, किसी मनुष्य का नहीं।
हुँ।
ब्राह्मण से पहले वो एक मनुष्य, यानी कि ब्राह्मण से पहले कि वो उनका कर्म उनको ब्राह्मण बनाया है, वह खुद ब्राह्मण
उल्टा कर देते हैं ना, रिवर्स कर देते हैं। जो जिसको आप कर्म, जो ब्राह्मण वाला जो कर्म है, वो कर्म जो है आप शूद्रों को दे दीजिए और आप जो है ब्राह्मण ना नाला साफ करना शुरू कर दीजिए।
कर सकता है, कर सकते हैं, कर सकता है अगर जो मनुष्य।
आप नाला नाला साफ करना शुरू कर दीजिए। आज ही नाला साफ करना शुरू कर दीजिए और जितने भी जो आप कर्म दे रहे हैं ना, वो सारा कर्म उठा के छोड़ दीजिए कि ये सारा कर्म जो है दूसरे लोग करेंगे। आप क्या कीजिए, जो शूद्र का कर्म आपने दे रखा है, वो काम आज से आप स्टार्ट कर दीजिए।
अच्छा हेलो,
हाँ, बोलिए। हाँ, बोलिए ना।
कुछ बोले?
हाँ, बिल्कुल बोलिए ना। इसीलिए तो है।
जैसे जैसे अगर कोई, अब मैं जात लेके नहीं बोलूंगा, आदमी का बात करूंगा, मनुष्य, आदमी।
हुँ, हुँ।
तो जो आदमी है अगर वो नाला साफ करेगा तो आप उसे शूद्र मत ठहराइए, आप उसे कहिए कि वो कार्य कर रहा है, उसके बलबूते उसको आप शूद्र नहीं कह सकते। अगर वही आदमी ब्राह्मण,
किसको समझा रहे हो? भाई ज्ञान व्यक्ति, ये किसको आप समझा रहे हो? आप ये बात किसको समझा रहे हो?
आपको जो आप बर्बादी कर फैला रहे हैं, आपको
सुने बार-बार आप एक 1 मिनट 1 मिनट, सारा काम आपका किया धरा है, यहाँ पे लॉजिकल फ़ालसी मत कीजिए कि आप लोग जातिवाद कर रहे हैं। भाई पूरा का पूरा किताब ये बंदा लिख रहा है। ये भगवान जो है इनके बाप-दादाओं को किताब बता रहे हैं कि ये वर्ग ये करेगा, ये इनको बता के जा रहे हैं, कहानी सुना रहे हो हमें? हैं? खुद से ही किताब लिख के पब्लिक को बता रहे हो भगवान लिख के गए हैं। ये बताओ ये वेद व्यास कौन थे?
हम नहीं लिखा, हम नहीं लिखा।
वेद व्यास का कोई सबूत, वेद व्यास का सबूत मिला है कि गीता लिख के गए हैं? बताइए तो ज़रा हमें।
वेद व्यास ऋषि हैं, गीता प्रेस गोरखपुर में बताया।
ऋषि हैं, कितने साल पहले गीता लिखे थे वेद व्यास?
गीता गीता लिखे तो थे, लेकिन पहले आदमी कंठस्थ करता था, लिखने की परंपरा बाद में आई।
हुँ। कंठस्थ करता था। कौन कंठस्थ करता था वैसे?
सब लोग मिल के कंठस्थ करते थे, कोई गीता कंठस्थ करता था, कोई रामायण कंठस्थ करता था, कोई
सब लोग कौन-कौन से? कौन-कौन वर्ण वर्ण में कौन से वर्ण लोग कंठस्थ करते थे? ज़रा बताइए तो आप हमें।
वर्ण में ब्राह्मण भी कर सकता है, जैसे आपकी संभाजी महाराज क्षत्रियों के कंठस्थ किए थे संभाजी।
नहीं, नहीं, कौन-कौन कर सकता है? अरे भाई देखें देखें, सुनिए, सुनिए, कहानी मत सुनाइए हमें, कहानी मत सुनाइए। मैं जो पूछ रहा हूँ उसका सीधा-सीधा जवाब दीजिए।
आपको हम कहानी नहीं सुना रहे हैं, जो आप पूछ रहे हैं उसका जवाब दे रहे हैं।
पीढ़ी दर पीढ़ी दर नहीं जवाब दे रहे हैं ना आप, जवाब ही नहीं दे रहे हैं। भारत में पीढ़ी दर पीढ़ी सुनिए, आप जवाब अभी भी नहीं दे रहे हैं।
अब बोलने लग रहे हैं,
आपने अभी एक क्लेम किया, सुनिए, चुप रहिए, मैं बोल रहा हूँ तो उसको कंप्लीट होने दीजिए।
म्यूट भी कर दे रहे हैं।
आपने अभी एक क्लेम किया कि गीता जो है आपके ऋषि-मुनि लिखे हैं। आपने ऋषि-मुनियों को भी बताया कि ऋषि-मुनि तो ब्राह्मण
अरे बोले डॉक्टर
ठीक
थे और
इंजीनियरिंग होते हैं।
ठीक।
अरे भाई रुक जाना, काहे बक-बक करते रहते हो बीच में। फिर ये भी क्लेम किया कि पीढ़ी दर पीढ़ी आप ढो के लाए, संस्कृत आप पढ़े, भारत के आम जनमानस की भाषा कभी संस्कृत रही नहीं। आपने ये भी लिख दिया कि कोई वेद पढ़ेगा तो कान में शीशा पिघला के डाल दो, ये सब भी आपने लिख रखा है। आपने ये भी लिख रखा है कि जीभ फाड़ दो, ये कर दो, वो कर दो। आपने शूद्र का काम दे रखा है कि ऊपर से 3 वर्णों की सेवा करना। ये सब लोग देख चुके हैं कि जिसको आपने अछूत ठहरा रखा था, उन लोगों ने, बाबा साहब ने इसके लिए लड़ाई लड़ी कि भाई अछूत भी सार्वजनिक तालाब में पानी पी सकता है और उसके बाद से आप लोगों ने क्या किया था, जाके उसको गोबर गोमूत्र से शुद्ध किया था। ये आप लोगों की कहानी है और आप हमें बता रहे हैं कि भगवान आपको देके गए हैं कि सब लोग बराबर होता है। अरे आपके कारनामे हैं ये सब। ये आपके bhagavadgita मैंने खोला है, अंग्रेजों के कारनामे है।
ये सब अंग्रेजों के कारनामे हैं।
तो ये bhagavadgita का 32 नंबर श्लोक है 9वें चैप्टर का, ज़रा पढ़िए तो इसका हिंदी अनुवाद क्या लिखा है। अगर अंग्रेजों के कारनामे है तभी पता चल जाएगा।
पहले बताइए गीता प्रेस का है?
किसका पढ़ना है आपको?
हमें गीता प्रेस गोरखपुर का पढ़ना है।
तो ये गीता प्रेस गोरखपुर का ही है। चलिए पढ़िए ये।
मैं गीता प्रेस गोरखपुर का ये दिखने में लग ही नहीं रहा है।
अरे भाई गीता प्रेस गोरखपुर का है, शंकर भाष्य है, पढ़िए इसको एक बार। गीता प्रेस गोरखपुर मैंने कह दिया ना कि उसी का है तो उसी का है, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। चलिए पढ़िए एक बार।
फ्रंट पेज दिखाइए, फ्रंट पेज दिखाइए, फिर ये लाइए,
वो भी दिखा दूंगा मैं, लेकिन पहले इसको पढ़िए आप।
दिखाइए, फ्रंट पेज आपको दिखाना पड़ेगा, ठीक है।
अरे भाई सुनिए, दिखाऊंगा, मैंने कह दिया ना कि गीता प्रेस गोरखपुर का। अगर गीता प्रेस गोरखपुर का नहीं होगा तो मैं कह दूंगा कि हाँ मैंने झूठ बोला था। मैं अपनी गारंटी दे रहा हूं तो आप काहे डर रहे हैं। चलिए पढ़िए इसको, 32 नंबर श्लोक पढ़िए, क्या लिखा है इसका मतलब। हाँ जी मिस्टर ज्ञान पढ़िए।
क्योंकि हे पार्थ, जो कोई पाप योनि वाले हैं, अर्थात जिनको जन्म का कारण पाप है, ऐसे प्राणी हैं, वे कौन हैं? अरे ये गीता प्रेस गोरखपुर का नहीं है, एकदम हम पढ़ चुके हैं, ये वाला श्लोक पढ़ चुके हैं, गीता प्रेस गोरखपुर का नहीं है,
कहाँ से पढ़े हैं कि उसका नहीं है ये?
क्योंकि मेरे पास गीता प्रेस गोरखपुर की गीता रखी हुई है।
कहाँ से पढ़े हैं? कितना क्लास आप पढ़ाई किए हैं जरा ये बताइए तो आप हमें।
हम गुरुकुल में क्लास नहीं होता है, पुस्तकें हम लोग पढ़ते हैं, क्लास व्लास नहीं होता है।
कितना क्लास पढ़ाई? अरे तो गुरुकुल में जब पुस्तकें होता है तो झूठ काहे बोल रहे हैं? कितने आप बेशर्म व्यक्ति हैं। जब मैंने कह दिया कि ये गीता प्रेस गोरखपुर का है, मैं फ्रंट पेज भी दिखाऊँगा, इसको पढ़ लीजिए।
ये लैंग्वेज मत बोलिए हमको।
अरे भाई गीता प्रेस गोरखपुर का है, काहे आप बेवकूफ बन रहे हैं? पूरी दुनिया को काहे आप जगहंसाई का पात्र बन रहे हैं? जब मैंने बोल दिया कि ये गीता प्रेस गोरखपुर का है, आप इसको पढ़िए, मैं फ्रंट पेज भी दिखाऊँगा, पहले इसको पढ़िए तब। उसके बाद से भी आप रो रहे हैं। ये गीता प्रेस गोरखपुर का शंकर भाष्य है, जो सबसे पहला गीता का भाष्य माना जाता है। पढ़िए इसका हिंदी, क्या लिखा हुआ है। चलिए।
क्योंकि हे पार्थ, जो कोई पाप योनियों वाले हैं, अर्थात जिनके जन्म का कारण पाप है, ऐसे प्राणी हैं। वो कौन है? सो कहते हैं वे स्त्री, वैश्य और शूद्र भी मेरी शरण में आके मुझे ही अपना अवलंबन बनाकर परम उत्तम गति को ही प्राप्त करेंगे। ठीक, पढ़ लिए आप, क्या आप कहना चाह रहे हैं?
क्या मतलब हुआ आप बताइए इसका क्या मतलब हुआ इसका?
क्योंकि हे पार्थ, जो कोई पाप योनि वाले हैं, अर्थात जिनका जन्म कारण पाप है, ऐसे प्राणी हैं, वे कौन है? सो कहते हैं वे स्त्री, वैश्य और शूद्र भी मेरी शरण में आके मुझे ही अपना अवलंबन बनाकर परम उत्तम गति को प्राप्त करते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पे वे स्त्री, वैश्य, शूद्र और कोई भी मनुष्य कुछ भी लिखा होता तो देखिए हम सब पाप योनि में ही, हमसे कोई ना कोई गलती होती ही रहती है। तो आप अलग अलग अर्थ निकालिए ना, आप वही क्यों घुमाते रहते हैं भाई? एक ठो मनुष्य होती है उसको घुमाते हैं।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि जिसने भी गीता का पहली बार भाष्य किया, शंकराचार्य ने, आपका जो शंकर है, वो ये कह रहा है कि जो लोग भी पाप योनि वाले हैं, ये नहीं कह रहा है कि कोई पाप योनि बाद में हो गया, ये कह रहा है जो कोई पाप योनि, योनि का मतलब होता है जन्म, जो जन्म है आपका, उस जन्म से ही पाप योनि है।
ये हमको पता है।
पाप योनि, योनि को ही उसने पाप बता दिया, यानी जन्म को ही पाप बता दिया। कहता है जिनके जन्म का कारण पाप है। ये नहीं कह रहा है कि बड़ा होके पाप काम करेगा, कह रहा है उनके जन्म का कारण ही पाप है। ऐसे प्राणी हैं, वे कौन हैं?
सबका
प्राणी कह रहा है, अरे सुन लीजिए भाई ना, आपने बोला मैंने डिस्टर्ब किया आपको। फिर ये कहता है वे कौन हैं? सो कहते हैं वे स्त्री, वैश्य और शूद्र। अब बताइए स्त्री, वैश्य, शूद्र को इसने बोल दिया कि इनके जन्म का कारण ही पाप है। यानी कोई स्त्री जो है जन्म लेती है तो उसके जन्म का कारण ही पाप हो जाता है। एक वैश्य जो जन्म लेता है उसका जन्म का कारण ही पाप हो जाता है और शूद्र जन्म लेता है तो पाप हो जाता है। और आप क्या बता रहे थे वर्ण व्यवस्था के बारे में कि हम लोग गलतफहमी बता रहे हैं, हम लोग जातिवादी कर रहे हैं। अरे आपकी किताबों में कूट-कूट कर लिखा हुआ है, आपने तो स्त्री, वैश्य और शूद्र को जन्मजात ही पाप में घुसेड़ दिया है कि इनके जन्म का कारण ही पाप है, ये पाप योनि है।
कुछ बोलें?
अब बोलिए ज़रा इस पे, बिल्कुल बोलिए, बोलिए ज़रा, बोलिए।
जब आप कुछ पढ़ाना चाहते हैं और जब हम पढ़ते हैं तो आप चुप रहते हैं, लेकिन जब हम कुछ बोलना चाहेंगे तो आप मेरा म्यूट कर दे रहे हैं।
एक मिनट मिस्टर ज्ञान, अभी तक सब लोग जितने लोग भी यहाँ देखे हैं, किसी ने भी ये नहीं कहा है। देखें, आप खाँसी खा-खूँ कर रहे हैं, शांत रहिए ना, म्यूट कर लीजिए खुद से। आपके बैकग्राउंड से खाँसी की भी आवाज़ आ रही है, तो उसको म्यूट कर लीजिए ना आप, जब मैं बोल रहा हूँ तो। यहाँ 2 ही कन्वर्सेशन हो रहा है, या तो मैं बोल रहा हूँ या फिर आपको बोलने के लिए कह रहा हूँ। ऐसा कतई नहीं हो रहा है कि आपको म्यूट कर दिया गया है।
आप झूठा प्रोपेगेंडा मत खेलिए यहाँ पे। और मैं बार-बार कहता हूँ कि जब भी कोई कॉलर यहाँ पे ना म्यूट का गेम खेलने लगे तो आप समझ जाइएगा कि भागने वाला है। आपकी स्थिति वही है। अभी आप बोल रहे थे कि आपके गीता में जो है वर्ण व्यवस्था बड़ा अच्छा है, कर्म से दिया है, ये दिया है, और यहाँ पे आपके भाष्यकार जो हैं, शंकर जो हैं भाष्यकार, जो सबसे पहले भाष्यकार हैं, वो खुद कह रहे हैं कि भाई स्त्री वैश्य शूद्र का जन्म का कारण ही पाप है, जन्म को ही पाप बता दिया उन्होंने। और तो और अगला श्लोक 33 इसमें कहते हैं जो पुण्य योनि ब्राह्मण, और ब्राह्मण को कह दिया पुण्य योनि, ब्राह्मण के जन्म को ही पुण्य योनि बता दिया है। तो यहाँ साफ 32 और 33 से कोई भी देख सकता है कि ये बंदा झूठ बोल रहा था कि कर्म के कारण लोग ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य बनते हैं। यहाँ साफ-साफ लिखा है कि जन्म का कारण ही पाप है, किसका किसका, तो स्त्री वैश्य शूद्र का, और ब्राह्मण का जन्म से ही पुण्य योनि है भाई, ये साफ-साफ लिखा है। और आके उस समय से ये गाना गा रहे थे मिस्टर ज्ञान। चलिए बताइए, आपका मैंने वही किताब खोला जिसका आप राग अलाप रहे थे, बोलिए बोलिए।
अच्छा, अच्छा।
अच्छा। हम्म।
तो अच्छा ये बताइए, आप यही क्यों दिखाना?
अब वो भी दिखा देता हूँ, अब वो भी दिखा देता हूँ, एक मिनट, अब वो भी दिखा देता हूँ आपका कि आप कह रहे थे ना कि गीता प्रेस गोरखपुर, ये भी दिखा देता हूँ गीता प्रेस गोरखपुर भी। ये देखिए, सीधे फर्स्ट पेज पे आ जाइए आप लोग। ये किस प्रकाशन का है वो भी इनका, नहीं तो कहेंगे कि इनको दिखाया नहीं गया।
अच्छा, ठीक है, बता।
ये दिखा देता हूँ, 1 मिनट। ये देख लीजिए, ये श्रीमद् bhagavadgita शंकर भाष्य हिंदी अनुवाद सहित मूल श्लोक भाष्य भाष्यार्थ टिप्पणी श्लोक, और नीचे आप लोग देख लीजिए ये मुद्रक तथा प्रकाशक गीता प्रेस गोरखपुर, सब लोग देख लीजिए।
अच्छा, कहाँ? अच्छा, आप अब
मुद्रक तथा प्रकाशक गीता प्रेस गोरखपुर, सब लोग ध्यान से देख लीजिए। इनका वही किताब है जिस किताब में बोल रहे थे कि दिया ही हुआ नहीं है। हाँ, अब बताइए आप।
अध्याय 4 श्लोक नंबर 13 खोलिए।
और ये जो श्लोक खोला था उसका क्या करें अब? ये जो श्लोक खोला था मैंने उसका अब क्या करूं मैं, बताइए?
अध्याय 4 श्लोक नंबर 13।
अरे वो तो खोलूंगा ही खोलूंगा, जो खोला था उसका क्या करूं मैं? उस पर तो आप बोल ही नहीं रहे हैं। अभी जो मैंने खोला था आपको, उसका क्या करें हम लोग, बोलिए?
वो खोलिए तब ना बताएं आपको।
क्या है ये जो खोले थे उसको नहीं बताएंगे आप? हम्म।
अच्छा देखिए, आपने जो मुझको दिया मैंने वो पढ़ा, आप जो मैं आपको दे रहा हूँ उसको तो पढ़िए, फिर मैं आपका जवाब दूंगा।
नहीं नहीं, देखें, एक मिनट, एक मिनट, आप कुछ भी पढ़ें कुछ भी पढ़वाएं उससे हमें मतलब नहीं है। हमने कहा कि आपने bhagavadgita की बात की, bhagavadgita में जो श्लोक मैंने खोल दिया उस पर तो आप हार गए पूरी तरह से, जिसमें आप बोल रहे थे कि जन्म से होता है, जन्म से।
अरे नहीं, जवाब देंगे।
चलिए, तो जवाब तो दीजिए ना जवाब, हम तो इसीलिए तो बैठे हैं कि जवाब दीजिए, कैसे वो बोल दिया कि जन्म के कारण ही पाप है। यही तो हम पूछ रहे हैं उस समय से कि भाई किसी का जन्म जो है वो कैसे पाप योनि कैसे हो जाएगा, यही तो पूछा हमने, बताइए।
देखिए, आप जो है कि कुछ चीज का मत रायता का पहाड़ बनाइए।
हम्म।
वो हाँ, हाँ,
सुनिए, कहानी हमको हमको कहानी सुनने की आदत नहीं है। सीधे-सीधे मुद्दे पर आइए और सीधे-सीधे बताइए कि कैसे उनको पाप योनि बोल दिया? पाप योनि कैसे बोल दिया?
पुनर्जन्म के हिसाब से भी हो सकता है भाई।
हैं?
पुनर्जन्म के हिसाब से भी हो सकता है।
तो पुनर्जन्म इसका मतलब कि कोई भी पुनर्जन्म अगर वैश्य योनि में ले रहा है और अगर उसमें स्त्री बन रहा है, इसका मतलब कि वो पापी है, पाप करके आया है। तभी उसका जन्म जो है, अगर कोई स्त्री है यानी कि सारी स्त्रियां पाप करके आई हैं पिछले जन्म में। एक भी स्त्री ऐसी नहीं है जो कोई सत्कर्म की हो, एक भी वैश्य ऐसा नहीं है जो पिछले जन्म में सत्कर्म किया हो, या एक भी शूद्र ऐसा नहीं है जो सत्कर्म किया हो। सब के सब पाप कर किए हैं, इसीलिए इस योनि में पैदा हुए हैं। वाह रे वाह!
हाँ।
इनका गीता ज्ञान। ये देख लीजिए साथियों, साथियों सुन लीजिए, कह रहे हैं हाँ, हाँ बताइए।
ये साथियों साथियों, ये साथियों, 4-13, 4 अध्याय 4।
अरे सब 4-13 सुनेंगे, लेकिन आप पहले इस बात को क्लियर कीजिए, अभी आपने क्या कहा कि सब के देखें मिस्टर ज्ञान, यहाँ पे ना ऐसी बकवास नहीं चलती है।
नमस्कार, नमस्कार।
नमस्कार, नमस्कार। आप यहाँ पूरी तरह से निरुत्तर हो गए हैं। एक आपके पास जवाब नहीं था, आपने ये तक कह दिया कि पिछले जन्म के कारण जितने लोग भी जन्म लेते हैं वैश्य में, स्त्री में, शूद्र में, यानी जिनको-जिनको ये कह रहा है वैश्य, शूद्र और स्त्री, इस सब के सब पापी हैं, पिछले जन्म के पापी हैं। अब बताइए दोस्तों, किसको-किसको वर्ण व्यवस्था पसंद है? हुँ? ये वैश्य को बोल रहा है, स्त्री को, शूद्र को, समस्त स्त्रियों को। ये बंदा अपनी माता को भी बोल दिया, हैं? भाई आपकी माता भी पाप योनि है। ज्ञान, ओ ज्ञान, आपकी माता अगर स्त्री हैं, आप तो मुंह से तो पैदा नहीं हुए होंगे, मुख पुत्र तो नहीं होंगे, माता से ही पैदा हुआ होंगे, तो आपकी माता पाप योनि है।
अच्छा, अच्छा सुनिए, बोले आपको?
क्यों? मैं पूछ रहा हूँ आपकी आपकी माता जो है, आपके घर में माताएं बहनें होंगी, सब पाप योनि हैं।
अच्छा सुनिए, बोले?
बोलिए। अरे हम वही तो पूछे हैं।
देखिए, आप ब्राह्मण ब्राह्मण को सर्वश्रेष्ठ, मतलब ब्राह्मण को अगर आप मान भी रहे हैं, ब्राह्मण को सर्वश्रेष्ठ
हुँ। एक ब्राह्मण के घर में महिला होती है कि नहीं होती है? उसका जन्म जो है महिला से, तो एक एक ब्राह्मण जो है जिस महिला से जन्म लिया तो महिला पाप योनि और ब्राह्मण पुण्य योनि।
सबके घर होती है, आदमी महिला से उत्पन्न होता है।
हुँ?
ब्राह्मण में दोनों आते हैं भाई।
कौन आते हैं भाई?
ब्राह्मण में जो उत्पन्न हुआ है, जैसे स्त्री पुरुष, उनका लड़का बच्चा, उनका दादा दादी, सब ब्राह्मण ही तो।
अरे भाई अरे भाई, स्त्री की आपने वर्ण कहाँ दिया? आपने तो स्त्री के बारे में साफ-साफ लिख दिया कि वो पाप योनि है। आपने उसका वर्ण दिया कहाँ? आपने तो उसको पाप योनि बता दिया ना। आपने उसका वर्ण नहीं दिया। आपने ब्राह्मण को कह दिया कि ब्राह्मण जन्म लिया तो वो पुण्य योनि और महिला जो है, स्त्री जो है वो तो पाप योनि होती है, ये आपने लिखा है ना यहाँ पे। मतलब जिस महिला को आप पाप योनि कह रहे हो, उस महिला से जन्म लिए तो आप पुण्य योनि, अब माता जी पाप योनि। गजब के खिलाड़ी हो यार, माँ के नहीं हुए वो व्यक्ति किसका होगा भाई? इस दुनिया में कोई भी जीव जंतु है, आप जानवर से लेकर चिड़िया तक को देख लीजिए, हर जीव जंतु को उसकी माँ ही पालती पोसती है, खिलाती पिलाती है। बाप का रोल तो बहुत कम होता है। बाप जो है कितना भी कर देगा ना किसी बच्चे के लिए, माँ जितना कर देगी उतना कोई नहीं करेगा।
वो भी समझो, तुम भी समझो और शांति करो ना बेटा, नमस्कार करो।
अच्छा
देखो, क्यों हुआ ज्ञान? आपकी माता जो है पाप योनि कैसे हो सकती हैं?
ठीक है, यहाँ ठीक है, ये यहाँ यहाँ का ठीक है, खंडन किया जाए। अब जरा 4-13 खोलिए, यहाँ का मैं अभी चलिए खंडन करता हूँ, यहाँ का 32वां और 33वां, ठीक।
अच्छा ठीक है, ये मान लिया। चलिए 4-13 भी खोल लेते हैं।
यहाँ भी मैं खंडन कर,
आ जाइए।
हुँ, आ जाते हैं, वहाँ भी आ जाते हैं 4:13 पे।
लेकिन 2 श्लोक से 700 श्लोक को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला।
अच्छा 2 श्लोक से बहुत श्लोक है, बहुत श्लोक है। 2 श्लोक से क्या आपके गीता में है, उसको कोई थोड़ी काट सकता है।
हाँ, bhagavadgita है।
हाँ, गीता में जब उन्होंने कह दिया उसको आप थोड़े काट सकते हैं। चलिए 4:13 कहा ना आपने?
हाँ, अध्याय 4 श्लोक नंबर 13।
चलिए चलिए वो भी खोल लेते हैं। चलिए खोल लिया मैंने, बोलिए, बोलिए।
चातुर्वर्णम में आश्रिष्टम, ये देखिए, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इन चारों वर्णों का नाम चातुर्वर्ण है।
हुँ,
सत्व, रज, तम, इन तीनों गुण में विभाग से तथा कर्मों के विभाग से यह चार वर्ण मुझ ईश्वर द्वारा रचे हुए हैं, उत्पन्न किए गए हैं।
सही है।
ब्राह्मण इस पुरुष का मुख्य का इत्यादि स्तुतियों की यह प्रमाणित, इत्यादि स्तुतियों में ब्राह्मण इस पुरुष का मुख है, तो इत्यादि स्तुतियां प्रमाणित हैं।
हुँ, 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 हुँ,
उनमें से सात्विक सत्वगुणी प्रधान ब्राह्मण के सम, दम, तप इत्यादि कर्म है, जिससे सत्वगुण गुण सत्वगुण का है और रजोगुण प्रधान है।
हुँ, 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 हुँ,
उसे क्षत्रिय के सूरवीरता, तेज, प्रभुति कर्म है, जिसमें तमोगुण और रजोगुण प्रधान है, ऐसे वैश्य कृषि आदि कर्म है, तथा जिससे रजोगुण और तमोगुण प्रधान है, उसका शूद्र का केवल सेवा ही कर्म है।
हुँ, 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 हुँ,
और ठीक है, ऐसा यह चार वर्णों की अलग अलग व्यवस्थाएं दूसरे लोकों में नहीं है। ऐसा यह चार वर्णों की अलग अलग व्यवस्था दूसरे लोकों में नहीं है, इसीलिए पूर्व लोक के मनुष्य के लोक यह विशेषण लगाए।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो इसमें यह बताया गया कि जो चारों वर्ण है वो भगवान द्वारा है, तो सबके भगवान ही ना पैदा हुए।
हाँ, ज्ञान हम यही कह रहे हैं कि एक व्यक्ति जो है, जो ब्राह्मण है, खुद से किताब लिखता है और कह देता है कि भगवान जो है हमको ये किताब बोले हैं, लिख के गए हैं, अब बाकी सब लोग मान लो। अब एक बात बताइए, ब्राह्मण ने ये किताब लिखी, लिख के क्या कह रहा है? सत्व गुण प्रधान ब्राह्मण के। अब ब्राह्मण को इसने बता दिया है कि सत्व गुण प्रमाण होता है, इसने इसमें रजोगुण, तमोगुण की चर्चा नहीं किया, सत्व गुण बताया। लेकिन जब इसने क्षत्रिय को बताया तो इसमें इसने क्या बता दिया कि सत्वगुण गौण है, गौण मतलब बहुत कम है और रजोगुण प्रधान है, रजोगुण ज्यादा है क्षत्रिय में। फिर कहता है तमोगुण गौण, तमोगुण कम है और रजोगुण प्रधान है। ये कौन है? ये वैश्य है। और फिर क्या कहा, शूद्र को क्या कह दिया कि ये रजोगुण इसमें कम है और तमोगुण ज्यादा है, शूद्र का केवल सेवा ही कर्म है। तो आप ब्राह्मण जो है खुद से किताब लिखा और खुद से बोल दिया कि जो ये हैं शूद्र हैं, इनका काम सेवा का काम है। तो मैं तो कह रहा हूं कि अगर शूद्र को दे देते ना किताब लिखने के लिए, शूद्र भी यही ठीक उल्टा लिख देता, तो हम शूद्र वाली ही किताब मान लेते, आपकी किताब क्यों माने भाई? कोई एक व्यक्ति खुद से किताब लिख के खुद को अच्छा-अच्छा काम दे दे और दूसरे को कह दे कि तुम्हारा काम सेवा काम है, तो हम उसकी बात क्यों मान ले भाई? हैं? आपकी बात हम माने क्यों? खुद लेके मलाई लेके बैठ गए हैं, दूसरों को कह रहे हो तुम्हारा काम सेवा कर्म है। और तो और ये भी कह रहा है कि ईश्वर ने कहा है। अरे भाई, आपके ऋषि मुनि लिख के आए हैं और ईश्वर कह रहा है, हम क्यों मान ले इस बात को कि हमारा काम सेवा कर्म है?
हमारा तो वो कर्म है जिसमें हम सक्षम हैं, जो काम कर सकते हैं वो करेंगे ना। आपके कहने से तो कोई थोड़े सेवा करेगा, ऊपर के 3 वर्ण की सेवा करे या किसकी सेवा करे, सेवा के लिए पैदा हुए हैं, हैं? ये आप लोगों ने समाज पे थोपा है।
बोलें?
आप लोगों ने समाज को जातिवाद में बाँटा है। ये कह के कि ईश्वर आपसे कह के गया है। आप इसको पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लाए हैं, झूठा ये चीज़ किताब लिखा और झूठा प्रोपेगेट किया कि ये लिखा गया है। वैसे एक बात बताइए, कब आपने ये किताब लिखी है?
इसमें बोला गया है कि कर्म के आधार पे अगर कोई शूद्र भी अगर
अरे भाई, कर्म के अधिकार पे ये नहीं कहा गया है कर्म के अधिकार पर। इसने ये कहा है कि अरे भाई ऊपर ही पढ़ा रहा हूँ, एक-एक करके पढ़ा रहा हूँ, आप ध्यान से देखिए, जो आप कह रहे हैं उसका ठीक उल्टा लिखा है।
ऊपर देखिए, ऊपर पढ़िए। ऊपर, ऊपर।
अरे ऊपर देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, ये क्या कहता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इन चारों वर्णों का नाम चातुवर्ण है।
हाँ, ऊपर इधर। हाँ, इधर, इधर। ऐसे, ये चारों।
वो ये कह रहा है कि जो 4 वर्ण है इनका चातुवर्ण नाम है।
हाँ।
सत्व, रज, तम, इन 3 गुणों के विभाग से तथा कर्मों के विभाग से यह चारों वर्ण मुझ ईश्वर द्वारा रचे हुए उत्पन्न किए गए हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
ईश्वर कह रहा है कि मुझ द्वारा ये रचे गए हैं, यानी ईश्वर ने इस चीज को रचा है।
हुँ।
ये जो सत्य, रज और तम है ना, ये भी ईश्वर के द्वारा रचा गया है।
हुँ।
ये नहीं कह रहा है कि इंसान ने ये रचा है, ये कह रहा है कि हम मुझ ईश्वर द्वारा रचे गए हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
यानी अगर किसी के अंदर ये सत्व डालता है, किसी के अंदर रज डालता है, किसी के अंदर तम डालता है, वो ईश्वर रच रहा है।
<clears throat>
तो ईश्वर तो यहाँ है नहीं, लिखा तो आपके ऋषि ने और ढो के लाए आप लोग, यानी ब्राह्मण जो है जबरदस्ती ईश्वर के नाम पर ये चीज रच रहा है, ये लिखा है। और क्या लिखता है इसमें, सात्विक सत्य प्रधान ब्राह्मण के शम दम तर्प इत्यादि कर्म है। ये नहीं कह रहा है कि ये जो कर्म, अरे भाई ये नहीं कह रहा है कि जो कर्म करेगा वो ब्राह्मण है, ये कह रहा है ब्राह्मण के कर्म है।
कर्म है।
यानी आप अगर ब्राह्मण बन जाओगे तो आप ब्राह्मण का ये काम होगा। फिर कह रहा है जिसमें सत्व गुण गौण है, रजोगुण प्रधान है, उस क्षत्रिय के, अब देखिए उस क्षत्रिय का क्या कर्म है, तो उस क्षत्रिय का कर्म है शूरवीरता, तेज प्रवृत्ति कर्म है। यानी आप पहले क्षत्रिय हो तब आप ये काम करोगे, ये नहीं कि काम करोगे तब आप क्षत्रिय हो।
हुँ।
फिर कहता है तमोगुण, अरे भाई सुन लीजिए ना, अर्जुन जो है, अर्जुन को कृष्ण ने इस गीता में क्या उपदेश दिया, कोई भी ध्यान से सुन सकता है।
क्षत्रिय का
कृष्ण कहते हैं अर्जुन से कि भाई तुम क्षत्रिय हो, अन्यथा उसका तो वो तो कर्म का चाह रहा था कि लड़ाई न करे। अर्जुन तो यही ना कह रहा था कि हम लड़ाई नहीं करेंगे, यानी कि अगर वो उसके हाथ में होता कि हम लड़ाई नहीं करेंगे तो कर लेता, लेकिन कृष्ण क्या कह रहा है कि नहीं तुम बाय डिफॉल्ट क्षत्रिय हो। अरे तुम्हारे लिए तो द्रोणाचार्य ने एकलव्य का अंगूठा काट लिया। भाई थोड़ा म्यूट करके रहिए ना, आप खांस रहे हैं बहुत ज्यादा। तो अंगूठा काट लिया क्यों? क्योंकि उन्होंने ये माना कि ये जो लड़का है एकलव्य जो है, ये बाय डिफॉल्ट राजवंश का नहीं है, क्षत्रिय बाय डिफॉल्ट नहीं है, इसको हक नहीं है।
बाय डिफ़ॉल्ट अर्जुन को माना जा रहा है, जन्म से माना जा रहा है। कृष्ण भी उसको कह रहे हैं कि तू जन्म से क्षत्रिय है तो तुझे लड़ना ही पड़ेगा। कृष्ण ये कह रहे हैं, आप ज़बरदस्ती यहाँ पे कहानी परोस रहे थे कि इसका ये कर्म है। यहाँ लिखा है कि जो पहले से जिस जाति में जन्म लिया है वो ये काम करेगा, ये लिखा हुआ है यहाँ पे। समझ रहे हैं? आप झूठ बोल रहे और वो भी ईश्वर के द्वारा बनाया हुआ है, ये लिखा हुआ है। चले अब आपने एक श्लोक दिखा दिया, अब एक श्लोक मैं दिखाता हूँ आपको।
14 14।
आप
14-14 हम दिखाना चाहेंगे, अध्याय 14 का 14वां श्लोक,
अध्याय 14 का 14वां श्लोक।
14वां इस, और उसका अभी तक आपको हमने उत्तर अभी आपने जो परिभाषित किया है वो श्लोक का, उसमें ये आपसे ये है कि जो लोग क्षत्रिय होते हैं उन लोग, जैसे जो ब्राह्मण है, वैश्य, क्षत्रिय, शूद्र हैं, इन लोग का टाइटल तो आज ना बना है, पहले नहीं बनता था, पहले तो कर्म के आधार पे होता था।
वो भी देख लेते हैं। हुँ, कोई कर्म के आधार पे नहीं होता था।
जैसे बताइए कि युधिष्ठिर जी का टाइटल क्या था? सिंह था।
युधिष्ठिर का इतिहास है, सबूत है उसका? युधिष्ठिर नाम का कोई व्यक्ति हुआ था यहाँ पे।
महाभारत में आते हैं, महाभारत में आते हैं।
अरे भाई महाभारत में आते हैं, स्पाइडरमैन, बैटमैन में आप टाइटल बताओगे? फर्जी कुछ भी लिख के उसमें टाइटल बताओगे?
यहाँ कुरुक्षेत्र है, भारत में कुरुक्षेत्र नामक स्थान है।
अरे कुरुक्षेत्र है, सुनिए, आप लोगों ने ज़बरदस्ती चलें ये 14 नंबर आ गया श्लोक, बताइए।
14वां श्लोक का 14वां नंबर श्लोक।
हाँ, आ गया, बोलिए।
जब यह शरीरधारी
हुँ,
जीव सत्वगुण की वृद्धि में मृत्यु को प्राप्त होते हैं, तब उत्तम तत्वों को जानने वाले अर्थात महत्ववादियों जानने वाले निर्मल मलरहित लोकों को प्राप्त करते हैं।
हुँ, हुँ,
तो अब बताइए इसमें क्या गलत, ये देखिए।
हुँ।
अब फिर इसी के अगले श्लोक में पढ़ेंगे।
भाई उसने सुनिए, उसने यही बात यहाँ पे कही है कि सत्वगुण ब्राह्मण प्रधान है। सत्वगुण जिसमें होता है वो ब्राह्मण होता है, ब्राह्मण की बात कह रहा है ये। और नीचे कहेगा रजोगुण की वृद्धि के समय, यानी अब ये क्षत्रियों की बात करेगा। उसने पहले ही बता दिया है कि जिसमें सत्वगुण होगा वो ब्राह्मण होगा। ये ब्राह्मण की बता रहा है कि मल रहित लोगों को प्राप्त होता है। ये नहीं कह रहा है कि शूद्र को ये मिलता है। अरे शंभू का गला कटवा दिया आपने वाल्मीकि रामायण में कि तू शूद्र होके कैसे तू तपस्या कर रहा है? हैं? स्वर्ग जाएगा? आपने गला कटवा दिया है अपनी किताबों में, आप कहानी बता रहे हैं। यहाँ कह रहा है सत्व गुण की वृद्धि, सत्व गुण किसमें? तो ब्राह्मण के लिए ये बात चल रही है। यहाँ पे 15 नंबर रजोगुण की वृद्धि से कर्म संगियों में अर्थात कर्मों में आसक्त हुए मनुष्यों में उत्पन्न होता है। वैसे ही तमोगुण के बढ़ने पर मरा हुआ मनुष्य मूढ़ योनियों में, पशु आदि योनियों में उत्पन्न होता है। आप ये तमोगुण बोल रहे हैं, देखें तमोगुण आपने शूद्र को दिया था उस श्लोक में, और यहाँ आपने क्या कह दिया तमोगुण के बढ़ने पर, यानी शूद्र जो है वो मरा हुआ मनुष्य मूढ़ योनियों में, पशु योनि में उत्पन्न होता है। आपने शूद्रों के लिए कहा, ये ब्राह्मणों के लिए कहा है आपने यहाँ पे। अब बोलिए।
अरे यहाँ गुण के आधार पे हो रहा है, गुण के आधार पे जो लोग है
अरे भाई एक बात बताइए, ये कैसे कन्वर्ट होता है भाई गुण? एक ब्राह्मण का बच्चा है, सुनिए, एक ब्राह्मण का जो बच्चा है उसके अंदर जो सत्गुण आपने बता दिया कि ब्राह्मण के अंदर सत्गुण होता है, उत्तम गुण में कैसे कन्वर्ट होगा भाई?
उस समय कास्ट सिस्टम नहीं था।
जब उसके अंदर सतगुण है वो ब्राह्मण हो गया, तो ब्राह्मण का बच्चा आज तक जो है तमगुण कब आया है? कौन से ब्राह्मण का बच्चा शूद्र बन गया है भाई, बता दो आप हमें। और कौन से शूद्र का बच्चा ब्राह्मण बन गया है, यही बता दो आप। इतना तो लोग पढ़ पढ़ के लिख लिख के विद्वान बन गए, डॉक्टर अंबेडकर बन गए, न जाने कितने लोग पढ़ पढ़ के क्या क्या बन गए, तो ये क्या ब्राह्मण बन गए? शतगुण रजगुण तमगुण हो गया, तमगुण जो है सतगुण बन गया। कैसे कन्वर्जन होता है भाई? शरीर के कौन से हिस्से में ही रहता है वैसे सतगुण और रजगुण तमगुण जो कन्वर्जन होते रहता है, बताइए आप हमें।
बोले सत्व गुण, रज गुण, तम गुण, गुण लगा है।
हाँ बोलिए ना। हम्म। हम्म।
गुण का अर्थ ही होता है स्वभाव, जिसका जैसा स्वभाव होगा वैसा उसका गुण होगा।
अरे भाई इसका स्वभाव कहाँ से आता है? स्वभाव ईश्वर प्रदत्त है, ईश्वर स्वभाव को लेके आता है। आप पूरा काहे नहीं पढ़ते हो? ये आपने जो दिखाया, अब अगला श्लोक यहाँ पे आ जाओ ना, चैप्टर 18 का ये 41 नंबर श्लोक पे आ जाओ ना, ये 41 पे आ जाओ, उसमें बता देगा ना स्वभाव कहाँ से आता है, कौन बनाता है। ये मैं खोल देता हूँ, वो भी आप देख लो। आप पूरी बात नहीं ना बताते हो, पूरी बात नहीं बताते हो ना। ये देखो 41 चैप्टर 18 का कहता है, ब्राह्मण क्षत्रिय और वैश्य इन तीनों और शूद्रों के भी कर्म विभक्त किए हुए हैं। वो साफ साफ कहते हैं आपके कृष्ण की इन जितने भी ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य और शूद्र हैं, इन तीन ये पहले वर्ण हैं, इनके कर्म विभक्त किए गए हैं। मतलब कि पहले वर्ण है तब काम दिए गए हैं, ये नहीं कि काम है तब वर्ण डिसाइड हुआ है। कह रहे हैं इन तीन, यानी जो ब्राह्मण होगा उसका कर्म अब दिया जाएगा, क्षत्रिय जो होगा, वैश्य होगा, शूद्र, उनके कर्म दिया जाएगा। अब आगे क्या कहते हैं, अर्थात परस्पर विभाग पूर्वक निश्चित किए हुए हैं। ब्राह्मण आदि के साथ शूद्रों को मिलाकर समास करके न कहने का अभिप्राय यह है कि शूद्र द्विज न होने के कारण वेद पठन में उसका अधिकार नहीं है। यानी आपका ब्राह्मण कहता है शूद्र जो है द्विज नहीं है और उसको वेद पठन का अधिकार नहीं है। आपके ईश्वर ने पहले से ही शूद्र को अलग कर दिया है कि वेद पठन का अधिकार नहीं है। आप कहानी कह रहे थे कर्म कर्म, और सुनिए किसके द्वारा विभक्त किए गए हैं। अब ये जो कर्म है जो कह रहा था कि विभाग पूर्वक निश्चित किए गए हैं, किसके द्वारा विभक्त किए गए हैं? तो स्वभाव से उत्पन्न गुणों के द्वारा। स्वभाव यानी ईश्वर की प्रकृति। ये सीधे सीधे कह दिया ही जो स्वभाव क्या होता है किसी व्यक्ति का, वो ईश्वर की प्रकृति है, यानी कि ईश्वर के द्वारा रचित है। समझ रहे हैं? ये यहाँ पे बात आई है मिस्टर ज्ञान। ये था आपका इतिहास और ये थी सच्चाई। चलें, बहुत समय आपने यहाँ पे गवाया और हंसी के पात्र बन गए। झूठी बातें आप लोग लेके आते हो। आपके किताब में लिखा हुआ है कि सब ईश्वर का प्रदत्त है, सारी चीजें आपके ईश्वर के द्वारा बनाई गई है। हम तो कह रहे हैं कि ईश्वर जो है इस सत रज तम की नौटंकी क्यों कर रहा है भाई? बनाना है तो सबको इंसान बनाया। साइंटिस्टों ने जो प्रजाति खोजी है होमोसेपियंस की, वो क्या ब्राह्मणों की अलग प्रजाति खोज दी है क्या?
हैं? शूद्रों की, क्षत्रियों की, वैश्य की अलग प्रजाति खोला? नहीं। साइंटिस्टों ने यह माना कि ये एक ही प्रजाति है, होमोसेपियंस। ये आप धूर्तों की काम क्या है कि आप लोगों ने इंसानों को बांट दिया है, ये मलेच्छ है, ये शूद्र है, ये अंत्यज है, ये ब्राह्मण है, ये है। नौटंकी खुद लिखे किताब, खुद के पिताजी लिख के जातिवाद को, वर्णवाद को बढ़ावा दिए, आई बैठ के यहाँ पे सबको बढ़ावा दे रहे हैं और दूसरों को बता रहे हैं कि दूसरे लोग जो हैं वो जातिवाद फैला रहे हैं, कहानी गढ़ रहे हैं। साइंटिस्ट कह रहा है कि एक ही प्रजाति होती है होमोसेपियंस, ये जबरदस्ती का बंटवारा किए पड़े हैं, जस्टिफाई कर रहे हैं ईश्वर के नाम पे। तो ये फर्जीवाड़ा यहाँ पे नहीं चलेगा। सब ईश्वर का बनाया, अगर ईश्वर ने बनाया है किसी को ब्राह्मण, किसी के अंदर सत्गुण, तो ये ईश्वर की गलती है। ऐसे ईश्वर को पकड़ के फांसी पर टांग देना चाहिए जिस ईश्वर ने हम इंसानों के बीच में किसी को ब्राह्मण कह रहा है, किसी को क्षत्र वैश्य शूद्र बना रहा है, और किताब थोप रहा है कि तुमको मानना पड़ेगा, लिख रहे हैं ये माने हम लोग। तो ये नौटंकी यहाँ नहीं चलती है।